दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने सिंगल Printer को नेटवर्क में शेयर करके मल्टीपल कंप्यूटर में यूज कर सकते हैं। यहां पे मैं आपको अपने कंप्यूटर में स्टेप बाय स्टेप बहुत ही आसान तरीका से करके दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि कैसे किसी भी Printer को नेटवर्क में शेयर करके मल्टीपल कंप्यूटर में यूज किया जाता है। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, वहाँ मैं आपको करके दिखाता हूँ।
तो ये है मेरा मेन कंप्यूटर जिसमें मेरा Printer कनेक्ट है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ Printer कनेक्ट है कि नहीं। इसके लिए कंट्रोल पैनल में जाना है। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद यहाँ पर आपको डिवाइस एंड Printer का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसको ओपन करके आप अपने सिस्टम में चेक कर सकते हैं Printer कनेक्ट है कि नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैनन जी 2010 सीरीज का Printer मेरे में कनेक्ट दिखा रहा है। यहाँ पर मेरे पास दो और कंप्यूटर्स हैं जो कि सेम नेटवर्क में हैं, लेकिन इन दोनों कंप्यूटर्स में Printer कनेक्ट नहीं है। यहाँ पे मैं आपको दोनों कंप्यूटर्स में दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों कंप्यूटर में Printer कनेक्ट नहीं है। अब आपको प्रिंटर शेयर करके सारे कंप्यूटर में कनेक्ट करने के लिए आपको मेन कंप्यूटर में जाना है जिसमें Printer कनेक्ट है और कंट्रोल पैनल को ओपन करना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर चेंज एडवांस शेयरिंग सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, प्राइवेट, गेस्ट और पब्लिक एंड ऑल नेटवर्क। पहले आपको प्राइवेट में क्लिक करना है और यहाँ पर इस ऑप्शन को ऑन कर लेना है। यहाँ पर मैंने पहले ही ऑन करके रखा है, ऐसे ही आपको अपने में ऑन कर लेना है। फिर आपको पब्लिक में जाना है और सेम इसमें भी ऑन कर लेना है। अब आपको ऑल नेटवर्क में जाना है और इसको ऑन करके नीचे आना है। यहाँ नीचे आपको पासवर्ड प्रोटेक्टेड शेयरिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आप इसको ऑन रखते हैं तो Printer को किसी भी दूसरे कंप्यूटर में कनेक्ट करने के लिए इस कंप्यूटर का यूज़र नेम और पासवर्ड देना पड़ेगा, तब जाके Printer कनेक्ट होगा। और अगर इस ऑप्शन ऑफ रखते हैं तो Printer बिना यूज़र नेम और पासवर्ड के ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। अब इतना करने के बाद आपको सिंपली डिवाइस एंड Printer में जाना है। जो Printer आप में कनेक्ट है उस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको प्रिंटर प्रॉपर्टीज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद प्रिंटर प्रॉपर्टीज ओपन होकर यहाँ पर आ जाएगा। अब आपको शेयरिंग में जाना है। शेयरिंग में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर this printer का ऑप्शन दिखा रहा है, इस पर आपको चेक मार्क लगा देना है और नीचे यहाँ पर अप्लाई करके ओके कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो आदमी दिखा रहे हैं। ऐसे ही अगर आप में दिखा रहा है तो इसका मतलब है Printer अच्छे से नेटवर्क में शेयर हो गया है। बस अब आपको कुछ नहीं करना है।
अब आपको उस कंप्यूटर में जाना है जिसमें Printer कनेक्ट करना है। उसमें जाने के बाद यहाँ डेस्कटॉप पे एक नेटवर्क आइकन देखने को मिलेगा। अगर डेस्कटॉप पे नहीं दिखा रहा है तो आप यहाँ पर माई कंप्यूटर में जाके भी नेटवर्क ऑप्शन ओपन कर सकते हैं। नेटवर्क ऑप्शन ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको उस कंप्यूटर का नाम दिखाएगा जिस कंप्यूटर से आपने Printer को शेयर किया था। तो यहाँ मैंने अनिल नाम के कंप्यूटर से शेयर किया था, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अनिल नाम का कंप्यूटर दिखा रहा है। मैं आपको उस कंप्यूटर का नाम भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं जिस कंप्यूटर से मैंने शेयर किया था उस कंप्यूटर का नाम है अनिल। तो Printer को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पर आपको उसी कंप्यूटर को ओपन करना है जिससे आपने शेयर किया था। ओपन करते ही यहाँ पर आपको शेयर किया हुआ Printer का नाम देखने को मिलेगा। इसको इस कंप्यूटर में कनेक्ट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस इस पर डबल क्लिक कर देना है। ये ऑटोमेटिक कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। जब आप में ऐसा डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आ जाए तो समझ लो Printer अच्छे से कनेक्ट हो गया। यहाँ पर आप डिवाइस एंड Printer में जाके देख सकते हैं Printer कनेक्ट हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Printer कनेक्ट दिखा रहा है। ऐसे जितने कंप्यूटर सेम नेटवर्क में हैं सब में जाके आप अपने सिंगल Printer को कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं।
दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझको कमेंट में बताना। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को यार लाइक कर दो, और हाँ अगर आप चाहते हो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो आपको फ्री में मिलता रहे तो चैनल को SCRIBE करके बेल आइकन को दबा लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाऊँ तो आपके पास ऑटोमेटिक वीडियो पहुँचता रहे।